हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास 11 की जो आपकी बायोलॉजी बुक है वो है chapter number 19 Excretory Products And Their Elimination। इस वीडियो में आगे हम इस वीडियो, इस चैप्टर को जो डिस्कस करने वाले हैं। तो हम प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। एक बार क्विक रिकैप करते हैं हमने क्या पढ़ा था। हमने जो इस चैप्टर में जो सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था, जो है चैप्टर को पढ़ा था, एक्सक्रीशन क्या होता है उसके बारे में पढ़ा था। जो भी नाइट्रोजन वेस्टेज होते हैं जैसे यूरिया, अमोनिया, यूरिक एसिड और जैसे कि नाइट और सी ओ टू सर्टेन आयंस हो गए, तो हमें बॉडी से एलिमिनेट करने की जरूरत है उसे हम, इसलिए इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, एक्सक्रीशन कहेंगे। और इसमें हमने जो है तीन चीज़ें पढ़ी थी, अमोन जो अमोनिया रिलीज़ करते हैं, जो अमोनिया रिलीज़ करते हैं, जो you-, ammonia और जो यूरिया और एक यूरिक एसिड जो रिलीज़ करते हैं। ये मोस्ट टॉक्सिक होता है जो अमोनिया, यूरिया मॉडरेट होता है, यहाँ पे एम का मतलब मोस्ट होता है, मोस्ट है, यहाँ पे मॉडरेट है, और यहाँ पे एल मतलब लीस्ट, ये लीस्ट टॉक्सिक होता है यूरिक एसिड। और ये हमने इसके कुछ एग्जाम्पल देखे थे, सो आई आपको क्लियर हुआ होगा कि हमने थोड़ा थोड़ा सा ये जो है अभी एक तरह से क्विक रिकैप देख लिया है। तो आपको डिटेल में समझना है तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हैं। तो चलिए आज हम आगे जो इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो हमने जो आगे हम कुछ और एक्सक्रीटरी, हम यहाँ पे तो हमने पढ़े नाइट्रोजन वेस्टेज के बारे में, अब आगे हम कुछ बात करते हैं Excretory Products के बारे में। आगे हम कुछ बात करते हैं कि कौन-कौन से जो एक्सक्रीशन में जो हमारी बॉडी में जो, जो है हेल्प करते हैं, उन उसके बारे में हम आगे बात करते हैं, इस चैप्टर में आगे बात करते हैं। तो अलग-अलग ऑर्गन्स होते हैं, किन एनिमल्स में कौन से फाइलम में कौन से जो एग्जाम्पल यहाँ पे एनिमल में यहाँ पे दिए हुए हैं। तो चैप्टर नंबर 4 में पढ़ा था वैसे हमने। A survey of animal kingdom, देखिए यहीं पे दिखा, लिखा हुआ है ना, animal kingdom presents a variety of excretory systems. In most of the invertebrates की बात करें, the structures are simple tubular forms, whereas vertebrates की बात करें हैव कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर ऑर्गन्स। इनके पास क्या होता है, सिंपल, सिंपल जो है ट्यूबुलर फॉर्म्स होती हैं कि इनके पास इनवर्टिब्रेट्स के पास। और जो वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स होते हैं उनके पास क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर ऑर्गन्स होते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, किडनीज कहते हैं। जैसे हम ह्यूमंस की बात कर, करें तो हमारे में भी क्या होती हैं, किडनीज होती हैं। Some of the structures are, are mentioned here, कुछ स्ट्रक्चर्स को यहाँ पे मेंशन किया गया है। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोटोनेफ्रीडिया की। प्रोटोनेफ्रीडिया की बात करते हैं। प्रोटोनेफ्रीडिया फिर फ्लेम सेल्स, इन दोनों का जो है एक ही नाम है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो जिस जो भी एग्जाम्पल दिए होते हैं तो उनके हमें एग्जाम्पल हर एक के याद होने चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो NEET में कोई एग्जाम्पल से क्वेश्चन आते भी हैं। प्रोटोनेफ्रीडिया फिर फ्लेम सेल्स की हम बात करें, are the excretory structures in Platyhelminthes. जो प्लेटीहेलमिन्थेस हमने पढ़ा था ना, पोरी फाइलम जो हमने पढ़ा था प्लेटीहेलमिन्थेस, इसमें होते हैं। इसका एग्जाम्पल हो गया फ्लैट वर्म्स होते हैं। प्लेटीहेलमिन्थेस में कौन आते हैं, फ्लैट वर्म्स आते हैं। इसका एग्जाम्पल कौन सा हो गया फ्लैट वर्म्स का, हम प्लेनेरिया हो गया। रोटिफर्स हो गए, जैसे रोटिफर्स क्या होते हैं, वाटर करंट के साथ जो है मूव करते हैं। जैसे जिस डायरेक्शन में मान लीजिए जिस डायरेक्शन में वाटर फ्लो कर रहे हैं तो ये भी इस डायरेक्शन में जो है फ्लो करेंगे, वाटर करंट के साथ जो है मूव करते हैं, ये रोटिफर्स वो होते हैं। कुछ एनिलिड्स हो गए एंड the cephalochordata हो गए, जो सिफेलोकॉर्डेटा होते हैं जैसे एम्फिऑक्सस हो गया। तो आपको डिटेल में पढ़ना है तो ये क्या होते हैं एनिलिड्स, सिफेलोकॉर्डेटा, एम्फिऑक्सस, तो आप चैप्टर नंबर 4 में जाकर मेरा लेक्चर लगा सकते हैं, तो उसमें हमने पढ़ा हुआ है। उसके बाद हम प्रोटोनेफ्रीडिया की बात करें, protonephridia are primarily concern with the ionic and fluid volume regulation. जो आयोनिक का जो है आयोनिक बैलेंस का जो है मेंटेन करने में हेल्प करते हैं जो प्रोटोनेफ्रीडिया।
इस आयनिक बैलेंस को ही मेंटेनेंस, जो आयनिक बैलेंस की मेंटेनेंस को ही हम क्या कहते हैं, ऑस्मो रेगुलेशन कहते हैं। तो इस टर्म का आपको पूरे चैप्टर में हम इसके बारे में आगे जो जो मैकेनिज्म पढ़ेंगे यूरिन फॉर्मेशन का, उससे पहले हम फंक्शन पढ़ेंगे ट्यूब्यूल का, तो इसमें इसके बारे में बात करेंगे, आगे मैकेनिज्म में क्लियर हो जाएगा ऑस्मो रेगुलेशन और ज़्यादा आपको। तो ऑस्मो रेगुलेशन क्या होता है, जब आयनिक की आयनिक की फ्लूइड की जो है बैलेंस जो है क्रिएट करते हैं हमारे जो है नेफ्रॉन्स में जहाँ पे, तो वहाँ पे जो इसकी बैलेंस जो है क्रिएट करते हैं, बैलेंस यहाँ पे होता है, रेगुलेशन होती है इसकी, इसी को हम क्या कहेंगे, ऑस्मो रेगुलेशन कहेंगे। नेफ्रीडिया, उसके बाद हम बात करें सेकंड नंबर पे जो हम बात करें तो नेफ्रीडिया की बात करते हैं। Nephridia, nephridia are the tubular excretory structures of the earthworms and other annelids. ये किसमें होते हैं, ट्यूबुलर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स होते हैं, अर्थवॉर्म्स हो गया जैसे उनमें होते हैं कुछ अदर और भी ज़्यादा अर्थवॉर्म जो है एनिलिड्स में आते हैं तो और भी एनिलिड्स हो गए, इनका ये एग्जाम्पल होता है। Nephridia help to remove nitrogen wastage and maintain a fluid and ionic balance. ये भी क्या करते हैं, नाइट्रोजन वेस्टेज जो, जो है रिलीज करते हैं और क्या करते हैं, फ्लूइड और आयनिक बैलेंस को जो है मेंटेन करते हैं, मतलब ऑस्मो रेगुलेशन को ये भी मेंटेन करते हैं। उसके बाद हम आगे बात करें तो थर्ड नंबर पे आगे हम बात करें तो माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स होती हैं। तो हमने चैप्टर नंबर सेवन में पढ़ा था कॉकरोच के बारे में ही। Malpighian tubules are the excretory structure of most of the insects including cockroaches. Cockroach को हम जो है इंक्लूड करते हैं इसमें माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स में जो है माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स इनमें पाया जाता है। एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स होते हैं मोस्ट ऑफ द इंसेक्ट्स में पाए जाते हैं, जैसे कॉकरोच हो गया उसमें इंक्लूड होता है। इसका भी हम फंक्शन देखते हैं, हर एक का इसमें इस तरह से फंक्शन दिया है। Malpighian tubule help to removal of nitrogen wastage के जो है रिमूव में हेल्प करते हैं, उन रिमूवल में हेल्प करते हैं और ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करते हैं। वही मेंटेनेंस जो है मेंटेन करना है यहाँ पे फ्लूइड और आयनिक बैलेंस की मेंटेन बैलेंस जो है मेंटेन करना, इसे हम ऑस्मो रेगुलेशन कहेंगे। यहाँ पे भी इसका रोल प्ले होता है, तो इसके अंदर मेंटेनेंस जो है प्ले करना ही है, इनका जो आयनिक बैलेंस और फ्लूइड बैलेंस हमें करना ही है। उसके बाद फोर्थ नंबर पे हम बात करें एंटीनल ग्लैंड्स या फिर ग्रीन ग्लैंड्स, एक ही नाम है दोनों का, दोनों एक ही है, antennal glands and green glands और green glands. Perform the excretory function किसमें परफॉर्म करते हैं, क्रुस्टेशियंस लाइक प्रॉन्स। क्रुस्टेशियंस हो गए, क्रुस्टेशियंस किसमें आते हैं, आर्थ्रोपोडा का ही पार्ट होते हैं ये, जैसे कि प्रॉन्स हो गए, तो इनमें जो है जो है रोल प्ले करते हैं एंटीनल ग्लैंड्स और ग्रीन ग्लैंड्स। तो इनका जो है दोनों का एक, दोनों एक ही है, लेकिन नाम आपको दोनों याद रखने पड़ेंगे, तो आपको किसी भी फॉर्म में क्वेश्चन आ सकता है। तो आपको क्लियर हुआ होगा कि मैंने जो है चारों, जो आपको चारों जो अच्छी तरह से समझा दिए, चारों मैंने आपको जो तरह से समझा, समझा दिए क्या होते हैं और मौसम रेगुलेशन क्या होती है, इनके एग्जाम्पल्स क्या होते हैं, तो आपको ये याद रखने हैं। सो आई आपको क्लियर हुआ होगा। अब इस चैप्टर का most interesting part, interesting part जो है इस चैप्टर का हम स्टार्ट करते हैं। इंटरेस्टिंग पार्ट यही है, ह्यूमन के बारे में पढ़ना। ये तो हम जो है और एनिमल्स के बारे में पढ़ रहे थे, जो कि हर एक चैप्टर में हम पढ़ते ही हैं थोड़ा बहुत। चैप्टर नंबर सेवनटीन में भी ऐसे ही हमने पढ़ा था रेस्पिरेशन वाले में, उसके बाद हमने बॉडी फ्लूइड्स में भी ऐसे ही हमने थोड़ा बहुत जो है पढ़ा था, जो है सर्कुलेटरी पाथवेज में हमने पढ़ा था। तो ऐसे ही इसमें जो है हम पढ़ेंगे, इसमें, इसमें भी हम, हमने पढ़ लिया है। तो आगे स्टार्ट करते हैं। तो ऐसे ही दिया होता है हर एक में आपको एग्जाम्पल याद करने होते हैं।
तो आगे देखते हैं human excretory system. Human excretory system के अब इसमें हम बात करते हैं। हम ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम, हाँ आपने जो है किडनीज़ के बारे में बात करेंगे, उनका जो है अलग अलग नाम जानेंगे, क्या क्या होते हैं किडनी में, उन सारी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे जानने वाले हैं किडनीज़ में। तो किडनी यहाँ पे किडनी के बारे में जो देखते हैं, पहले यहाँ पे जो है नॉर्मल सी हम बातें देखते हैं किडनी के बारे में, वेट कितना होता है, साइज़ क्या होता है, लेंथ, विड्थ, ब्रेड्थ, ये सारी चीज़ें देखते हैं, क्या क्या पार्ट होते हैं, फिर इनके बारे में आगे बात करते हैं। इन ह्यूमंस की बात करें, the excretory system consist of pair of kidneys. Kidneys का पेयर ऑफ किडनीज होती है, दो किडनीज होती हैं। One pair of ureter, ureter one pair होता है यूरेटर का भी। Urinary bladder, a urinary bladder, urinary bladder सिर्फ एक ही पाया जाता है। एंड अ यूरेथ्रा, यूरेथ्रा होता है। इस फिगर में दिया हुआ है, इसको, इसको भी समझेंगे अभी, जो है दो मिनट बाद समझते हैं इसको भी। किडनीज आर रेडिश ब्राउन, ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये रेडिश ब्राउन होती है, बीन शेप्ड होती है, बीन शेप स्ट्रक्चर सिचुएटेड कहाँ पे होती है, between the level of last thoracic, last thoracic होती है। लास्ट थोरेसिक को हम लिख सकते हैं टी ट्वेल्व होती है, T twelve, T twelve last thoracic and third lumbar vertebrae में होती है। Last thoracic vertebrae and third lumbar vertebrae जो है यहाँ पे होती है। इसको हम लिख, इसको हम लिख सकते हैं एल थ्री, तो हम इसको मिला के जो दोनों के लिख सकते हैं टी ट्वेल्व एल थ्री। तो इसको आप जो और अच्छी तरह से आपको समझ आ जाएगा, टी ट्वेल्व एल थ्री का चैप्टर नंबर ट्वेंटी में समझ आ जाएगा। मैंने आपको थोड़ा बहुत सेवनटीन में समझाया हुआ था थोरेसिक लंबर ये क्या होते हैं। लास्ट थोरेसिक मतलब जो है लास्ट कौन सा होता है टी ट्वेल्व, और थर्ड लंबर होता है वर्टिब्रे, जो किसके पास होता है, close to the dorsal inner wall. Dorsal मतलब पिछली साइड होता है, आगे की साइड नहीं, पिछली साइड होता है। Inner wall of the abdominal cavity में जो है इनर वॉल में होता है, लेकिन डोर्सल वाली साइड में। जो है हमने इसके जो है पोजीशन की बात करें जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन एज इट इज़ आ सकता है। टी ट्वेल्व एल थ्री लिख के भी आ सकता है, या फिर last thoracic and third lumbar, mainly इसमें चांसेस होंगे कि last thoracic and third lumbar. और dorsal inner wall of the abdominal cavity, तो इसमें आपको एक वर्ड याद रखना है कि डोर्सल वाली वॉल जो है लेटरल दे देंगे, उसके बाद इनर की जगह आउटर दे देंगे, तो इस तरह से चेंज कर सकते हैं, एब्डोमिनल की जगह और कुछ दे देंगे, तो आपको याद रखना है। अब आगे हम इसके साइज़ की जो है बा-, बारे में जो थोड़ा सा बात करते हैं, किडनी के साइज़ के बारे में कितना क्या है। Each kidney of an adult human measures 10 to 12 centimetre होता है कि इसमें लेंथ में द-, 10 से 12 सेंटीमीटर लेंथ में, 5 to 7 centimetre in breadth होता है, विड्थ या फिर ब्रेड्थ एक ही बात है, तो 5 से 7 सेंटीमीटर विड्थ होता है। 2 टू 3 सेंटीमीटर इन थिकनेस, 2 से 3 सेंटीमीटर थिकनेस होती है इसकी, मोटाई मतलब, हम्म, थिकनेस होती है। विद एवरेज वेट कितना होता है, 120 से 170 ग्राम होता है, 120 से 170 जो है ग्राम होता है, 120 से 170 ग्राम इसका वेट होता है किडनीज का। सो आप आपको ये जो है थोड़ा सा इंट्रोडक्शन यहाँ तक जो है किडनीज के बारे में क्लियर हुआ होगा, हुआ होगा। आगे हम किडनी के स्ट्रक्चर की बात करें तो आगे देखते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पे हम आप किडनी जो है बना के देखें तो यहाँ पे हम तो देखते हैं डायग्राम को एक बार डायग्राम से देखेंगे, इसमें अलग अलग पार्ट्स होते हैं किडनी में, तो ये सारी चीज़ें देखते हैं। हाइलम होता है जैसे, और भी होते हैं रीनल कॉर्टेक्स, रीनल कैप्सूल क्या होता है इसके बारे में देखते हैं, कैलाइसिस क्या होते हैं। तो यहाँ पे हम किडनी का एक तरह से डायग्राम बना के जो है यहाँ पे देखें तो इस तरह से यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, एक नोच होता है यहाँ पे, जैसे हम हाइलम कहते हैं यहाँ पे। ये देखिए थोड़ा रफली डायग्राम है ये, यहाँ पे जो यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे जो है यहाँ पे निकलती हैं सारी ब्रांचेस। तो ये मान लीजिए ये वाला पोर्शन होता है आपका हाइलम वाला पोर्शन होता है, एक नॉच होता है यहाँ पे, हाइलम कहते हैं, जहाँ पे क्या होती है सारी जो भी यहाँ पे जो यूरेटर हो गया, वेसल्स होगी सारी, ब्लड वेसल्स, नर्व्स हो गई, यहाँ पे जो है एंटर यहीं से करेंगे सारी, और ये एग्जिट भी यहाँ से जो है करेंगे यहीं से सारी जो है होती जो है यहीं से एंटर करेंगे सारी जो है, इसे हम कहते हैं जो है हाइलम कहते हैं यहाँ पे। और ये वाला जो आपका ये वाला कौन सा हिस्सा होता है, ये वाला कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स हिस्सा होता है, ये वाला कॉर्टेक्स हिस्सा हो गया, ये बाहर वाला जो होता है कॉर्टेक्स हिस्सा होता है। और ये जो अंदर वाला हिस्सा हो गया इसको हम कहेंगे मेडुला हिस्सा, मेडुलर वाला हिस्सा, मेडुलरी रीजन। और ये कॉर्टेक्स वाला, कॉर्टेक्स कॉर्टिकल रीजन हो गया ये वाला, ये कॉर्टिकल रीजन बाहर वाला, और ये थोड़ा सा बाहर वाला यहाँ तक, ये वाला बाहर वाला कॉर्टिकल। और ये जो यहाँ पे अंदर वाला हिस्सा है इसे हम कहेंगे, ये जो अंदर वाला हिस्सा है इसे हम क्या कहेंगे, अंदर वाले को जो हम कहेंगे मेडुलरी रीजन कहेंगे। सो आई आपको क्लियर हुआ होगा। और यहाँ पे एक थिक कैप्सूल की जो लेयर होती है फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से यहाँ पे बनी होती है, इसे हम कहेंगे कैप्सूल कहेंगे, सी मतलब कैप्सूल, तो इसे हम क्या कहेंगे, कैप्सूल कहेंगे, रीनल कैप्सूल कहेंगे। रीनल हम जो है किडनी के लिए टर्म जो है जो है यूज़ करते हैं, रीनल किडनी के लिए, पल्मोनरी लंग के लिए, और इस तरह से हम जो है अलग अलग जो है नाम यूज़ करते हैं। तो इसी के लिए रीनल के लिए हम यूज़ करेंगे, इसलिए रीनल लंग ओ किडनी के लिए हम यूज़ करेंगे रीनल, तो इसे हम कहेंगे रीनल कैप्सूल कहेंगे। यहाँ पे कवरिंग होती है एक जो है यहाँ पे होती है कवरिंग होती है, टफ जो है टफ कैप्सूल होती है, जो कि फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है। और यहाँ पे जो है ये ये वाला कौन सा हो गया, कॉर्टेक्स रीजन हो गया अंदर वाला, बाहर वाला, और अंदर वाला कौन सा हो गया, मेडुलरी रीजन हो गया, और ये यहाँ पे हाइलम हो गया। और जो आगे और ज़्यादा डिटेल स्ट्रक्चर की हम बात करें तो आगे और ज़्यादा डिटेल स्ट्रक्चर की बात करें, जो आगे और ज़्यादा डिटेल स्ट्रक्चर की बात करें तो हम तो उससे पहले डिटेल स्ट्रक्चर की बात करने से पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं, दो चार टर्म्स देख लेते हैं। Toward the center of the inner concave surface of the kidney, concave जो अंदर की तरफ जो इनर साइड में concave structure of the kidney is a notch, एक नॉच है यहाँ पे कॉल्ड हाइलम, इसे क्या कहेंगे, हाइलम कहेंगे। ये क्या करता है यहाँ पर, क्या होता है यहाँ पे, थ्रू विच यूरेटर जो होता है आपका, यूरिन ब्लड वेसल्स होती है, नर्व्स होती है, यहाँ पे एंटर करती हैं। इनर टू द हाइलम, अंदर हाइलम से अंदर की बात करें हम तो is a broad funnel shaped space called renal pelvis. यहाँ पे होता है ब्रॉड जो है रीनल पेल्विस जो यहाँ पे स्पेस होता है, ब्रॉड जो है स्पेस होता है जहाँ पे जो है मेजर कैलाइसिस जो है ओपन होती है। इसके बारे में बात करेंगे कैलाइसिस के बारे में। With some projections, uh, projection inner to hilum broad funnel shaped called renal pelvis होता है with some projection called calyces. तो इसको अभी देखेंगे, इस, इस लाइन को भी हम देखेंगे। The outer layer of kidney is a tough is a tough capsule, किससे बनी होती है, फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से। Inside the kidney there are two zones होते हैं यहाँ पे, आउटर कॉर्टेक्स मैंने आपको बताया कॉर्टेक्स वाला हिस्सा होता है बाहर वाला, और इनर मेडुला होता है, मेडुला होता है। तो यहाँ पे आपको इतना हाई अप क्लियर हुआ होगा। तो आगे हम इसके बारे में बात करते हैं, थोड़ा सा और डिटेल स्ट्रक्चर में यहाँ पे हम देखते हैं।
इसका और ज़्यादा रीनल पिरामिड को हम देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। तो और ज़्यादा डिटेल की है जो मैंने आपको किडनीज़ में इस तरह से यहाँ पे जो बनाई थी किडनीज़ में, तो यहाँ पे ऐसे वाले स्ट्रक्चर बनाए थे इस तरह से। तो इनका हम जो डिटेल स्ट्रक्चर देखेंगे, इनका इन इनका स्ट्रक्चर डिटेल जो हम देखने वाले हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे एक जगह डिटेल स्ट्रक्चर जो है देख देखते हैं यहाँ पे। यहाँ पे मान लीजिए एक हो गई और ये जो है यहाँ पे दूसरी हो गई यहाँ पे। इस तरह से जो है डिटेल स्ट्रक्चर देखते हैं इसका यहाँ पे। तो यह यहाँ पे इन्हें हम क्या कहते हैं, यहाँ पे इसे हम क्या कहते हैं, इस रीजन को हम कहेंगे रीनल पिरामिड। आरपी मतलब रीनल पिरामिड कहेंगे इस वाले हिस्से को। और यहाँ पे जो ये वाले ये क्या होते हैं, रीनल पैपिले होते हैं। ये जो यहाँ पे थोड़े स्मॉल प्रोजेक्शन है, हम क्या कहेंगे, रीनल पैपिले कहेंगे। आरपी यहाँ पे इस, इस आरपी का मतलब क्या है, रीनल पैपिले कहेंगे। इसे हम रीनल पिरामिड कहेंगे और इसे हम कहेंगे रीनल पैपिली कहेंगे। और इससे यहाँ पे जो अंदर वाला हिस्सा है इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे माइनर कैलाइसिस, माइनर कैलाइसिस कहेंगे, कैलाइसिस कहेंगे। कुछ प्रोजेक्शन जो है यहाँ पे क्रिएट होते हैं, इसे हम क्या कहेंगे, माइनर कैलाइसिस कहेंगे। और जो बाहर वाला इसे हम क्या कहेंगे, मेजर कैलाइसिस। यहाँ पे माइनर कैलाइसिस यहाँ पे और यहाँ पे मेजर कैलाइसिस कहेंगे। ये वाला माइनर कैलाइसिस हो गया, ये मेजर कैलाइसिस हो गया यहाँ पे। और ये अन, और ये आपका जो है रीनल पेल्विस हो गया। ये अंदर की, ये अंदर वाला हिस्सा, ये वाला कौन सा हो गया, रीनल पेल्विस हो गया। आरपी मतलब रीनल पेल्विस हो गया। तो ये रीनल पिरामिड हो गया ये वाला हिस्सा, और जो है रीन, ये रीनल पैपिले हो गए, मेजर कैलाइसिस, माइनर कैलाइसिस और मेजर कैलाइसिस, और ये वाले रीनल जो है पेल्विस हो गया हमारे पास हिस्सा। सो आई आपको इतना क्लियर हुआ होगा। तो यहाँ पे क्या होता है, inner to hilum is a broad funnel shape called renal pelvis होता है। यहाँ पे ब्रॉड फनल शेप्ड होता है, काफ़ी ब्रॉड होता है, मैंने आपको बताया डायग्राम से। विथ प्रोजेक्शन, उसमें कुछ प्रोजेक्शन होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, कैलाइसिस कहते हैं। यहाँ पे मैंने आपको बताया, यहाँ पे जो है कुछ कैलाइसिस होते हैं। यहाँ पे ये वाला माइनर और ये वाला मेजर कैलाइसिस हो गया, मेजर कैलाइसिस और माइनर कैलाइसिस, तो ये हमने अभी पढ़ लिया। Medulla is divided into few, medulla वाला पोर्शन जो है फ्यू कॉनिकल मासेस, जिन्हें हम क्या कहते हैं, मेडुलरी पिरामिड जो है कहते हैं यहाँ पे। प्रोजेक्टेड इनटू कैलाइसिस, सिंगल कहे तो हम कैलिक्स कहेंगे। अब आगे देखते हैं, the cortex extend in between the medullary pyramids is called column of Bertini. इसे हम क्या कहेंगे, कॉलम ऑफ बर्टिनाई। तो यहाँ पे एक बार जो है डायग्राम से देखते हैं, आगे डायग्राम से देखते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे इनके बीच में देखिए स्पेस दिख रहा है आपको, यहाँ पे इस तरह से जो हर एक में स्पेस दिख रहा है आपको। तो इस तरह यहाँ पे जो कॉर्टेक्स वाला हिस्सा है वो जो एक्सपेंड, यहाँ पे क्या हो गया है, जो आपका कॉर्टेक्स वाला एरिया वो जो एक्सपेंड हो गया, एक्सटेंड हो गया है, हम कह सकते हैं मेडुलरी पिरामिड्स के बीच में, मेडुलरी पिरामिड्स है इनके बीच में ऐसे जो है एक्सटेंड हो गया यहाँ पे इस तरह से। और इसे हम क्या कहेंगे, रीनल कॉलम को हम क्या कहेंगे, कॉलम ऑफ बर्टिनाई कहेंगे, कॉलम ऑफ बर्टिनाई कहेंगे यहाँ पे, तो इनके बीच में ऐसा है। तो ये आपका जो कॉर्टेक्स रीजन हो गया ये वाला हमने पढ़ा अभी, रीनल कैप्सूल हो गया, टफ कैप्सूल होती है, रीनल पेल्विस हमने पढ़ा यहाँ पे। और यहीं पे एक जो है नोच होता है इस तरह से यहीं पे प्रेजेंट होता है, जहाँ पे देखिए यहाँ पे ये खुल रही है ना सारी आर्टरी, वेन, यूरेटर जहाँ पे खुल रही है, इसी इस हिस्से को हम क्या कहेंगे यहाँ पे, इस वाले हिस्से को हम क्या कहेंगे यहाँ पे? हाइलम कहेंगे। इसमें मेंशन नहीं है बट इस इसे हम कहेंगे हाइलम कहेंगे। मेडुलरी पिरामिड हो गया, ये कैलाइसिस हो गई, यहाँ पे माइनर होती है, मेजर होती है। मैंने आपको जो और ज़्यादा जो है डिटेल में इसको बताया, मैंने आपको तो डायग्राम के थ्रू मैंने आपको थोड़ा सा बताया यहाँ पे। तो ये क्या होगा, यहाँ पे कॉलम ऑफ बर्टिनाई होता है, यहाँ पे इनके बीच में क्या होता है, कॉलम ऑफ बर्टिनाई होता है। सो आप आपको क्लियर हुआ हुआ होगा। तो यहाँ पे आगे एक बार देखते हैं अच्छी तरह से, इस वाले डायग्राम को भी देखते हैं एक बार। ये जो एड्रिनल ग्लैंड जो किडनी के ऊपर होती है, एड्रिनल ग्लैंड होती है, किडनी के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड्स होती है। ये रीनल आर्टरी हो गई। रीनल क्यों कहाँ क्योंकि हम लंग किडनी के बारे में बात करें उसमें उसमें हम टर्म यूज़ करते हैं एसोसिएटेड होती है इससे रीनल वाली। तो रीनल आर्टरी, रीनल वेन हो गई, जो यहाँ पे रीनल वेन हो गई, यहाँ वाली रीनल वेन हो गई, ये किडनी हो गई हमारे पास। ये मेडुला वाला हिस्सा हो गया, ये पेल्विस हो गया, ये कॉर्टेक्स वाला हिस्सा हो गया, ये इन्फीरियर वेना कावा, इस ये वाला इन्फीरियर वेना कावा, ये डोर्सल एओर्टा, यूरेटर और ये यूरिनरी ब्लैडर, ये यूरेथ्रा हो गया। और जो यूरेटर क्या होती है, एक डक्ट होती है जिसके थ्रू जो है यूरिन जो है पास होता है। इसके यहीं से जो यूरिन जो है पास होकर कहाँ जाता है, इस यूरिनरी ब्लैडर में जाता है, डक्ट होती है एक। और यूरिनरी ब्लैडर क्या पास क्या होते हैं, डेट्रूसर मसल्स होती हैं, D E T R U S O R, detrusor muscles होते हैं, एम डेट्रूसर मसल्स होती हैं इसके पास जो है यूरिनरी ब्लैडर को, जिसको ये, जो ये इसे कनेक्ट करती है यूरिनेशन के दौरान, ये कॉन्ट्रैक्ट करती है जो यूरिनेशन के दौरान डेट्रूसर मसल, जिसकी वजह से कॉन्ट्रैक्शन होती है। और यहाँ पे एक जो है स्फिंक्टर भी पाया जाता है, यहाँ पे जो हम बात करें एक स्फिंक्टर भी पाया जाता है यहाँ पे, इस तरह से जो स्फिंक्टर भी पाया जाता है यहाँ पे यूरेथ्रा में, तो इसे इस स्फिंक्टर की वजह से जो है यहाँ पे यूरिन जो है रिलीज़ हो जाता है जब ये खुलता है, वॉलेंट्री होता है ये, तो ये जो है खुलता है, यहाँ से यूरिन पास हो जाता है। और हर एक किडनी में, एक किडनी में जो है एक मिलियन नेफ्रॉन होते हैं, ये एक मिलियन नेफ्रॉन होते हैं। सो आई आपको क्लियर हुआ होगा डायग्राम इस तरह से देख लिया है। तो एक किडनी होता है, उसके क्रॉस सेक्शन हमने देखा, अलग अलग पार्ट्स देखे हमने, column of Bertini, medullary pyramids, जो है हाइलम देखा हमने, उसके बाद हमने रीनल पेल्विस देखा, कॉर्टेक्स, मेडुला वाला रीजन होता है, रीनल कैप्सूल होते हैं, सारे जो है बेस है एक तरह से। आपको अच्छी तरह से समझ आगे वाला ये वाला बिल जो है समझ अच्छी तरह से नहीं आएगा अगर आपने यूरिन फॉर्मेशन समझना है, फंक्शंस, मैकेनिज्म, तो सारी चीज़ें अच्छी तरह से यहाँ पे समझ लिया कौन सा रीजन क्या होता है। सो आई आपको क्लियर हुआ होगा। तो आज इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे, हमने जो सारी चीज़ों के बारे में बात करी। नेक्स्ट वीडियो में आगे नेफ्रॉन के बारे में जो है पढ़ेंगे। नेफ्रॉन क्या होता है, उसके अलग अलग टाइप्स होते हैं, जो अलग अलग टाइप्स होते हैं उनके बारे में हम जो है देखने वाले हैं। एक होता है आपका कॉर्टिकल नेफ्रॉन, एक होता है जक्स्टा मेडुलरी, उसके बारे में देखेंगे। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।